कल रात को ही पढ़ा था, सुबह तक भूल गया। कल रात को ही पढ़ा था, सुबह तक भूल गया। थियोरी पेपर लिखने बैठा, पेपर ही छूट गया। क्या आप लोग को भी ये प्रॉब्लम फेस हो रही है? क्या आपको थियोरी याद नहीं रह रही है, या फिर आप थियोरी पेपर लिखने बैठ रहे हो और आपको पेपर ही कंप्लीट नहीं हो रहा है टाइम के अंदर? ये प्रॉब्लम्स बहुत लोगों को होती है। और CA Inter में हमारे पास थियोरी सब्जेक्ट्स बहुत सारे, जैसे ऑडिट हो गया, लॉ हो गया, एस एम हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया। तो उनसे कैसे डील करना आज हम लोग ये वीडियो में देखने वाले हैं। So let's start with our topic, how to prepare for theory subjects. My basic principle is follow three P's. Follow three P's. What are the three P's? First is prepare, second is practice, third is past paper questions. Now, how do we prepare? Prepare में सबसे पहले ना तुम लोगों को कुछ नहीं करना। You all have to make concise notes. You all have to make concise notes. Concise notes कैसे बनाएंगे? Concise notes can be in the form of flow charts. S M S M में types of strategy, types of strategy में stability, expansion, expansion में expansion through merger and acquisition, strategic alliance, फिर उसके बाद डिफरेंट टाइप्स ऑफ डाइवर्सिफिकेशन। फिर वैसे आप लोग फ्लो चार्ट्स बना के कर सकते हो एक। Second things, you all can write pointers, main main points और कंसाइज Notes बना सकते हो। उसके बाद प्रिपेयर में सेकंड पार्ट करना है। प्रिपेयर में सेकंड पार्ट करना है। ये सेकंड पार्ट किस किस के लिए एप्लीकेबल है पता है? एस एम के लिए, इको के लिए और अदर लॉ के लिए। I won't recommend you to do for audit and corporate law, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा इसलिए। तो ऑडियो बुक्स बनाना है। ऑडियो बुक्स कैसे होता है, आपने कुछ नहीं किया, सिंपली आपके फ़ोन में आपकी वॉइस रिकॉर्ड की, जैसे आप किसी और को समझा रहे हो या तो आप word to word text read कर रहे हो, आपको वो ऑडियो बुक्स बनानी है। एस एम के आठ चैप्टर, आठ चैप्टर की हर एक चैप्टर की आधे आधे घंटे से ज़्यादा की ऑडियो बुक्स नहीं बनेगी, सच्ची मैं बोल रहा हूँ। अगर आप कंसाइज नोट से बनाने बैठोगे तो आधे घंटे के अंदर हर चैप्टर के Notes हो जाएंगे एस एम के। Similarly with eco forty five minute से ज़्यादा नहीं लगेगा और अदर लॉज में भी ज़्यादा टाइम नहीं जाता। तो है ना, ऐसे ऑडियो बुक्स बनाओ। क्यों ऑडियो बुक्स? इसलिए कितनी बार है ना आपका है ना बुक से रिवाइज करने का मन नहीं करता, तो सिंपली तभी आपको क्या करना है, ईयरफोन्स प्लग इन करना है, जैसे आप सॉन्ग सुनते हो वैसे आपको ऑडियो बुक सुननी है आपकी। और ऑडियो बुक को क्या है, आप वन पॉइंट फाइव के स्पीड पे भी सुन सकते हो, तो आपका फटाफट रिविजन होते जाएगा। एस एम का समझो ना, आपका ट्वेंटी फाइव मिनट्स का ऑडियो बुक बना, फर्स्ट टाइम रिवाइज कर रहे हो ऑडियो बुक से ट्वेंटी फाइव मिनट्स लगा, second time one point two five के स्पीड पे देखा, third time one point five के, तो ऐसे मल्टीपल रिविजन्स करना ईजी हो जाएगा एस एम, इको और अदर लॉ में। और कंसाइज Notes ऐसे बनाओ ना कि कोई पॉइंट मिस ना हो, ठीक है। उसके बाद प्रैक्टिस। प्रैक्टिस में क्या आता है, first thing is that listening to audio books. आप लोग को ऑडियो बुक्स पूरी सुननी है एक दो बार तो, और फिर वो जो कंसाइज Notes बनाए थे वो रेफर करना है। उसके बाद आपको प्रैक्टिस में क्या होता है, आपका प्रॉब्लम क्या था, आपका पेपर छुटता है लिखते वक्त, हाँ, तो वो ना हो इसलिए क्या करना है पता है, आपने जो कंसाइज Notes बनाए थे ना, आपको वही कंसाइज Notes को वापस से एक नए बुक में लिखना है। इससे क्या होएगा, आपकी राइटिंग प्रैक्टिस भी होएगी और आपको याद रहेगा कि आपको कितना याद है आपके कंसाइज नोट्स से। आपको पता चलेगा आप कहाँ कहाँ पे लैक कर रहे हो, जहाँ जहाँ पे लैक कर रहे हो वहाँ पे Notes में आप रेड पेन से लिखना। तो आपके पास क्या होएगा, एक कंसाइज Notes प्रॉपर रहेगी और दूसरी वाली रफ रहेगी जिसमें आपको पता है कि आपने क्या क्या पॉइंट्स मिस किए थे जो आपने रेड पेन से लिखे हुए, समझे। तो इससे आपका राइटिंग प्रैक्टिस भी होएगा और इससे आपका लर्निंग प्रोसेस भी होएगा।
इतना हुआ। ये आपको हर एक चैप्टर के लिए करना है, एक एक चैप्टर के लिए। क्या समझो आपने ना एस एम का ऐसा फोर्थ चैप्टर कंप्लीट कर लिया, फोर्थ चैप्टर कंप्लीट कर लिया, फिर आपको क्या करना है पता है, एस एम के पांच पेपर क्वेश्चंस देखना है, पांच पेपर क्वेश्चंस देखना है, हाँ। और पांच पेपर क्वेश्चंस में कौन से कैटेगरी का क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट हुआ ना उसको स्टार मार्क कर देना। और अभी है ना पांच पेपर क्वेश्चन के साथ सेल्फ टेस्ट करना है। कैसे करोगे आपने, देखो सबसे पहले कंसाइज Notes बना लिए, क्लासेस अटेंड की, ऑडियो बुक सुन लिया और कंसाइज नोट को वापस से लिखा। आपने ना चार पांच बार एक ही कंटेंट को देख लिया तो आपको कहीं ना कहीं याद हो ही जाएगा थोड़ा बहुत। फिर आपको क्या करना है, आपने पांच पेपर क्वेश्चन देखा, आप पांच पेपर क्वेश्चन देखने के बाद खुद का आंसर दिमाग में इमेजिन करो और फिर उसको आई सी आई या फिर जो भी आप जहाँ से रेफर कर रहे हो उसके आंसर के साथ कंपेयर करो, तो आपको आइडिया आएगा कि आपको कितना आ रहा है। ये आपको करना है थ्री पीस को फॉलो, थ्री पीस फॉलो कर लिए ना कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ट्रस्ट मी। आपको चाहिए आप पहले एक सब्जेक्ट के साथ ट्राई करो फिर दूसरे सब्जेक्ट के साथ ट्राई करना, ठीक है। मैं बोलूँगा एस एम के साथ ट्राई करो, इको के साथ ट्राई करो, अदर लॉ के साथ ट्राई करो, कॉर्पोरेट लॉ के साथ ट्राई करो, चाहिए तो ऑडिट के साथ लास्ट में करना क्योंकि ऑडिट डिफिकल्ट सब्जेक्ट है, तो उसके ऊपर इंप्लीमेंट करने के पहले आपको एक्सपर्टीज लानी पड़ेगी थ्री पीस में, ठीक है। फिर उसके बाद एक बार हम लोग है ना देख लेते हैं कि आंसर कैसे लिखने हैं। प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करता है पेपर में। लॉ और ऑडिट के जो केस बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं ना उसमें कैसे लिखना पता है, सबसे पहले प्रोविजंस लिखोगे, फैक्ट्स ऑफ the case लिखोगे, फिर उसके बाद कंक्लूजन लिखोगे। तो तीन पैराग्राफ में आपका आंसर कंप्लीट होना है, मैक्सिमम फोर पैराग्राफ। आप है ना फैक्ट्स ऑफ the case या फिर प्रोविजन जो भी बड़ा है उसको आप दो पैराग्राफ में लिख सकते हो। Mostly facts of the case को एक ही पैराग्राफ में निपटा देना। एस एम के केस बेस्ड क्वेश्चन है तो उसमें क्या करना है, थियरी लिखोगे, यहाँ पे प्रोविजन नहीं होगा, यहाँ पे थियरी होगा, फैक्ट्स ऑफ the case और कंक्लूजन। अभी हेड पॉइंट आंसर्स में ना क्या करने का पता है, ई I S है उसमें बहुत सारे हेड पॉइंट आंसर्स है, तो उसमें आपको बनाने cheat code, simply cheat codes बनाओ, काम आसान हो जाएगा। अभी मैंने आपका काम आसान कर दिया कैसे, मेरे पास ई I S के चीट कोड्स बने हुए हैं और मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया पूरे प्लेलिस्ट का। तो आपको ई I S के हेड पॉइंट्स चीट कोड से करना है। हम्म, उसको कैसे करोगे, इसके आंसर को कैसे लिखोगे, suppose explain the objectives of B P A, तो आप क्या करोगे, बी पी ए उसको डिफाइन करोगे, what is B P A, business processing auto business process automation, उसको डिफाइन करोगे। फिर उसके बाद जो हेड पॉइंट्स है ना उसको लिस्ट डाउन करो, फिर उसके बाद हेड पॉइंट्स को एक्सप्लेन करो। इससे क्या होएगा पता है, जब एग्जामिनर देखेगा कि ये बंदे को बी पी ए का डेफिनेशन आता है, उसके बाद वो देखेगा इसको सारे हेड पॉइंट्स भी पता है, तो वो है ना मोस्टली अंदर का कंटेंट रीड नहीं करेगा आगे, समझे। और इकोनॉमिक्स में क्या करना है, आपको हर एक न्यूमेरिकल पे फोकस करना है, हर एक न्यूमेरिकल पे फोकस करना है, क्योंकि इकोनॉमिक्स में चालीस मार्क का इकोनॉमिक्स का पेपर है, दस से पंद्रह मार्क न्यूमेरिकल से आता है। तो अगर आप लोग को ये वीडियो यूज़फुल लगा ना तो पहले तो ना चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल रिंग कर दो, और वो जो ग्रे बटन है सब्सक्राइब करके उसको रेड बटन को ग्रे कर दो, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा ना तो thank you लिखने के बदले आप ये वीडियो बाकी तीन लोग के साथ शेयर कर देना, मेरी बहुत हेल्प होगी और इससे मेरे को मोटिवेशन भी मिलेगा। एंड अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ भी है, आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। I have supplied you with A S के कंसाइज नोट, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के कंसाइज Notes मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए।
इकोनॉमिक्स के head point, E I S के हेड पॉइंट आंसर्स भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए। मैं एस एम के भी हेड पॉइंट आंसर्स जल्दी लाने वाला हूँ। तो आपका बहुत काम मैंने आसान कर दिया। आपको अगर किसी को भी एक्सेस करना है तो Google drive link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से देख लेना। Thank you. So that's it for this video. Please like, share and subscribe.